Hello friends, welcome back. उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम थर्ड अप्रैल 2023 के इम्पॉर्टेंट Current Affairs डिस्कस करेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पे मिले। पहला क्वेश्चन है, Which city of India has been included in the World Tree City 2022 list by FAO? India की किस सिटी को इंक्लूड किया गया है वर्ल्ड ट्री सिटी 2022 लिस्ट में FAO के द्वारा, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जो है यूनाइटेड नेशन की, उसके द्वारा। Bengaluru, Srinagar, Mumbai, New Delhi. Right answer is Mumbai. और जो United Nation Food and Agriculture Organization और अर्बर डे फाउंडेशन, इन्होंने कंडक्ट की थी trees cities of the world programme. और मुंबई लास्ट ईयर भी इस लिस्ट में था, मुंबई और हैदराबाद इंडिया से थे 2021 ईयर के लिए, जो लास्ट ईयर आई थी लिस्ट। तो इस साल आई है 2022 की और इसमें मुंबई है वर्ल्ड ट्री सिटी। नेक्स्ट है, Which country has become the thirty first member of NATO? कौन सी कंट्री थर्टी फर्स्ट मेंबर बनी है नेटो की, North Atlantic Treaty Organization? Sweden, Turkey, France, Finland. Right answer is Finland. Finland around three thirteen thirteen hundred kilometre से भी ज़्यादा बॉर्डर रशिया से शेयर करता है और ये डिसीजन फिनलैंड ने लिया था नेटो ज्वाइन का लास्ट ईयर, जब रशिया ये ने इन्वेजन स्टार्ट की थी यूक्रेन की। सिक्योरिटी कंसर्न की वजह से नेटो में अप्लाई किया था फिनलैंड ने लास्ट ईयर और इस इस साल अब उसको मंजूरी दी गई है, उसको एक्सेप्ट किया गया है। और जो स्वीडन स्वीडन ने भी अप्लाई किया था लेकिन उसको रिजेक्ट किया गया है तुर्की और हंगरी के द्वारा, तो इन्होंने ये एक्सेप्ट नहीं किया है इसका ये नेटो ज्वाइन करना। और जो ये नेटो है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, ये मिलिट्री अलायंस है नॉर्थ अमेरिकन और यूरोपियन कंट्रीज़ के बीच, इसको बनाया गया था 1949 में और इसका हेडक्वार्टर है ब्रसेल्स बेल्जियम में।
नेक्स्ट है who is the author of the book titled War and Women कौन इस बुक के ऑथर हैं जिसका नाम है War and Women Shashi Tharoor, Ajay Singh, doctor M A Hasan, Anushka Devi. Right answer is doctor M A Hasan और ये बांग्लादेश से बिलोंग करते हैं। डॉक्टर एम ए हसन की बुक वार एंड वुमेन उसको लॉन्च किया गया है। फिफ्टी सेकंड सेशन जो था United Nation human right human rights council का जो जिनीवा स्विट्ज़रलैंड में हुआ तो उसमें इसको लॉन्च किया गया है। और ये बुक है रिलेटेड जो 1971 वार में जो बंगाली वुमेन ने सफरिंग्स फेस की है तो उससे उस, उनकी डिटेल है इस बुक में मतलब उससे रिलेटेड है ये। नेक्स्ट है who has become the new president of ASSOCHAM कौन नया प्रेसिडेंट बने हैं एसोचॉम के? A double S O C H M Vikas Kumar, Varun Kumar, Ajay Singh, Rohit Singh. Right answer is Ajay Singh. और अजय सिंह ये चीफ हैं, स्पाइस जेट के चीफ भी हैं और इनको अपॉइंट किया गया है प्रेसिडेंट एसोचॉम का और इसका फुल फॉर्म है Associated Chambers of Commerce and Industry of India. Next next है Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan has been appointed as the vice president of UAE, Saudi Arabia, Qatar, Kuwait. Right answer is UAE. इनको वाइस प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है जो यूएई के प्रेसिडेंट है शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान, उन्होंने अपॉइंट किया गया है किया है शेख मोहम्मद बिन शेख शेख मंसूर बिन ज़ैद अल नहयान जो इनके भाई भी हैं। तो जो प्रेसिडेंट है उस, उनके भाई हैं ये शेख मंसूर, तो इनको अपॉइंट किया गया है वाइस प्रेसिडेंट यूएई का। और जो यूएई के प्रेसिडेंट के बड़े बेटे हैं शेख खालिद, उनको अपॉइंट किया गया है क्राउन प्रिंस अबू धाबी का। नेक्स्ट है ये जे एंड के से रिलेटेड है। Srinagar slash Z Morh tunnel to be inaugurated in April. Srinagar Leh highway पे जो Z Z Morh tunnel under construction है इसको इनाग्रेट किया जाएगा अप्रैल, मतलब अप्रैल के मंथ में ही इसको इनाग्रेट किया जाएगा। और ये कनेक्ट करता है जेड मोर टनल, ये कनेक्ट करता है गगनगीर को सोनामर्ग से जो कि श्रीनगर हाईवे पे लोकेटेड है। और ये अनाउंस किया है ये कि इसको इनाग्रेट किया जाएगा अप्रैल में। ये अनाउंस किया है रो, जो रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवेज़ के मिनिस्टर हैं नितिन गडकरी, उन्होंने ये अनाउंस किया है। और इसकी लेंथ है 6.5 किलोमीटर। ये ऑल वेदर कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगा कश्मीर वैली को। और उसके अलावा इन्होंने ये भी बताया कि जो एशिया का लॉन्गेस्ट टनल जो अंडर कंस्ट्रक्शन है, रोड लॉन्गेस्ट रोड टनल, वो है जोजिला टनल और इसको भी 2024 तक रेडी किया जाएगा और इसकी लेंथ है 4.2 किलोमीटर। तो ये एशिया का लॉन्गेस्ट टनल है, जोजिला टनल। नेक्स्ट है West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee inaugurated the flagship project name Prathashri sorry Pathashree Rastashree in Singur. West Bengal की सीएम ममता बनर्जी ने इनाग्रेट किया है फ्लैगशिप प्रोजेक्ट जिसका नाम है पाथाश्री रास्ताश्री और इसको इनाग्रेट किया गया है सिंगूर में और इसका एम है टू रोड इंफ्रास्ट्रक्चर को स्ट्रेंथन करना और विलेजेस को कनेक्टिविटी प्रोवाइड करना, रोड कनेक्टिविटी। और इस प्रोजेक्ट के अंदर ट्वेल्व थाउजेंड किलोमीटर रोड जो है कंस्ट्रक्ट की जाएगी ट्वेंटी टू डिस्ट्रिक्ट्स में वेस्ट बंगाल के और ये कम्प्लीटली गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के फंड से कंस्ट्रक्ट की जाएगी। नेक्स्ट है नेक्स्ट है Sundarja mango of Rewa Madhya Pradesh and Gajak of Morena got geographical indication tag. और उसके अलावा कांगड़ा टी हिमाचल प्रदेश इसको यूरोपियन यूनियन का जीआई टैग मिला है, जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग। ये कल भी हमने डिस्कस किया था कांगड़ा टी वाला। नेक्स्ट है who has become the highest wicket taker in the T twenty international format of cricket. कौन हाईएस्ट विकेट टेकर बने हैं T twenty international cricket format में? Shakib Al Hasan, Ravindra Jadeja, Adam Zampa, Kuldeep Yadav. Right answer is Shakib Al Hasan, जो कि बांग्लादेश के ऑलराउंडर हैं और इन्होंने 136 विकेट्स ली हैं। Who has been appointed by Star Sports as its new brand ambassador? किसको नया ये किसको स्टार स्पोर्ट्स ने नया ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है? Ranveer Singh, Anushka Sharma, Virat Kohli, Akshay Kumar. Right answer is Ranveer Singh, option A, जो कि बॉलीवुड एक्टर हैं। नेक्स्ट है India Joshna Sabar won bronze medal under which category at the World Youth Weightlifting, Weightlifting Championship in Durres, Albania? India की जोशना साबर ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है world world youth weightlifting championship में जो अल्बानिया में हुई थी वहाँ पे। तो किस कैटेगरी में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है, किस वेट कैटेगरी में? Forty K G, forty five, forty nine, fifty two K G. Right answer is forty K G.
और बॉयज़ की, ये गर्ल्स की कैटेगरी में थर्ड में आए हैं और बॉयज़ की कैटेगरी में धनुष ने 49 कैटेगरी में थर्ड प्लेस पे आए हैं 49 के जी कैटेगरी में। नेक्स्ट है पार्लियामेंट्री पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी का recommended setting up of an overarching apex body for parliamentary standing committee standing committee ने रिकमेंड किया है और आर्किंग अपेक्स बॉडी की सेटअप करने की उसकी रिकमेंडेशन दी है। तो किसके लिए ये रिकमेंडेशन रिकमेंड किया गया है इस बॉडी को सेटअप करने के लिए? ये किस चीज़ के लिए ये सेटअप की जाएगी? Flood management, food management, glaciers management, soil management. Right answer is glaciers management. Next है which state is planning to celebrate the centenary of Vaikom Satyagraha? कौन सी प्लेट सॉरी कौन सी स्टेट प्लान कर रही है कि वो सेलिब्रेट करेगी सेंटिनरी ऑफ इसकी वैकोम सत्याग्रह की सेंटिनरी सेलिब्रेट करेगी? Odisha, Rajasthan, Andhra Pradesh, Tamil Nadu. Right answer is Tamil Nadu. और ये अनाउंस किया है तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर ने। नेक्स्ट है Ministry of Defence has recently signed a contract with which of the following for the procurement of 13 Lynx U2 fire control system for the Indian Navy. Ministry of Defence ने किसके साथ रिसेंटली एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है? ये जिस इस कॉन्ट्रैक्ट के through 13 Lynx U two U two fire control system जो है खरीदे जाएँगे, ये डिफेंस मिनिस्ट्री खरीदेगी उस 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 कंपनी से इंडियन नेवी के लिए। Bharat Electronics Limited, Hindustan Aeronautics Limited, Defence Research and Development Organisation, Electronics Corporation of India Limited. Right answer is Bharat Electronics Limited. Name the former US president who has become the first US president to face criminal charges. US के फॉर्मर प्रेसिडेंट का नाम बताओ जिस जो फर्स्ट यूएस प्रेसिडेंट बने हैं जो क्रिमिनल चार्जेस जिस पे क्रिमिनल चार्जेस लगाए गए हैं। Barack Obama Barack Obama, Joe Biden Joe Biden, Donald Trump, George Washington. Right answer is Donald Trump, option C.
Minister Minister for Ports Shipping and Waterways Sarbananda Sonowal has launched which app of National Logistics Portal Marine? Port shipping और वाटरवेज के जो मिनिस्टर हैं सर्बानंदा सोनोवाल, इन्होंने कौन सी ऐप लॉन्च की है नेशनल लॉजिस्टिक्स पोर्टल मैरीन के लिए? इसकी कौन सी नेशनल लॉजिस्टिक पोर्टल की कौन सी ऐप लॉन्च की है? Sagar Setu, Sagar Mitra, Sagar Saathi, Sagar Sarathi. Right answer is Sagar Setu, option A. Next है, ये है जे एंड के से रिलेटेड है ये। Five day national theatre festival ये कंक्लूड हुआ जम्मू में, तो ये याद रखना कि कहाँ पे हुआ था ये नेशनल थिएटर फेस्टिवल, तो ये जम्मू में हुआ था। बस इसमें ज़्यादा कुछ याद नहीं रखना, यही जम्मू का याद रखना है इसमें। उसके बाद है PM Modi again emerges as most popular global leader with approval rating of 76 percent. तो मोस्ट पॉपुलर ग्लोबल लीडर ये पीएम फिर इस साल बने हैं पीएम मोदी। और ये रिपोर्ट जो है रिलीज़ की है, ये रेटिंग रिलीज़ की है मॉर्निंग कंसल्ट फर्म ने। तो पीएम की जो अप्रूवल रेटिंग है इसमें वह सेवेंटी सिक्स परसेंट। और उसके बाद है मैक्सिको के प्रेसिडेंट एंड्रेस मैनुअल लोपेज़, वो सेकंड प्लेस पे हैं सिक्सटी वन परसेंट रेटिंग। और इसी तरह ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर है थर्ड प्लेस पे, इटली के प्राइम मिनिस्टर है फोर्थ पे और ब्राज़ीलियन प्रेसिडेंट है फिफ्थ प्लेस पे और यूएस प्रेसिडेंट है सिक्स प्लेस पे। तो ये थे हमारे आज थर्ड अप्रैल के इंपॉर्टेंट Current Affairs. उम्मीद है ये आपके अपकमिंग एग्जाम्स में हेल्पफुल रहेंगे। वीडियो अगर अच्छी लगी हुई तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thanks for watching and have a nice day.